आज मैं आप सभी से शेयर करने जा रही हूँ round cushion. ये मैंने Valvet cloth में बनाया है और इसकी जो कलर है वो pink. वहाँ पे मैंने क्रीम कलर के एक स्ट्रिप लिए हैं, सीजर, thread, scale, मार्कर और हमने INCH TAPE लिया है। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, इस प्लेट, तो आप इस तरह के एक प्लेट ले लें और इसे सिंपली यहाँ रखकर इस तरह से मार्क कर लें। मार्क करने के बाद हम इसे सीजर से कट कर लेंगे। अब देखिए यहाँ पे मैंने पूरा राउंड करके इसे मैंने कट कर लिया है। तो ठीक इस तरह से हमें दो पीसेस कट करने हैं और ये जो स्ट्रिप है इसकी जो लेंथ है ये 1.2 इंच है और इसकी लंबाई आप कितना भी ले सकती हैं, इसे हमें लंबे स्ट्रिप में चाहिए होगा। तो अब हमें क्या करना है, सबसे पहले एक पीस लेनी है और इसके फ्रंट साइड को ऊपर रखना है और ये जो स्ट्रिप लिया है हमने इसका फ्रंट साइड अंदर की तरफ और यहाँ हमें इस तरह से पूरा राउंड स्टिच लगा लेनी है। तो मैं आपको स्टिच लगाकर दिखाती हूँ। अब देखिए यहाँ पे हमने stitching कर दी है। तो इस तरह से आपको स्टिच करना है। और अब यहाँ लास्ट में आकर हमें थोड़े से क्लॉथ को बड़े कट करने हैं और इन दोनों की आपस में सिलाई कर लेनी है और फिर हमें इसे इस तरह से पूरा यहाँ से राउंड स्टिच कर देना है। नेक्स्ट अब हमें क्या करना है, दूसरा पीस फ्रंट के साइड अंदर की ओर रखकर सेम इस तरह से पहले आप इसे पिन अप कर लें ताकि ये छोटा बड़ा ना हो इसके साइज, इस तरह से यहाँ पे, और थोड़ा जगह खुला रखें। इतना सा हमें स्टिच नहीं करना है, ओपन रखना है। अब देखिए round cushion की stitching हमने कंप्लीट कर ली है। तो दोनों साइड हमें इस तरह से स्टिच करना है। और देखिए यहाँ पे हमने इसे खुला रखा है थोड़ा सा, तो अब इसके सहारे हमें इसे फ्रंट के साइड इस तरह से पलटाना है और इस होल से हमें अब इसमें COTTON डालना है। ये WASHABLE COTTON है और यहाँ पे मैंने इसे 200 ग्राम लिया है। तो इस तरह से थोड़े-थोड़े COTTON को इस तरह से हमें करना है और इसके अंदर हमें इसे पुश करना है और बिल्कुल इसे लास्ट तक इस तरह से हर एक किनारे में हमें थोड़े-थोड़े COTTON डालने हैं। अब देखिए यहाँ पे मैंने सारे साइड में कॉर्नर में जितने भी हैं सबसे पहले COTTON जो है हमने किनारे में स्टफ किया है। तो इस तरह से सबसे पहले आप इसके किनारे में पुश करें COTTON को और बीच का पोर्शन देखिए बिल्कुल खाली है। तो अब हमें क्या करना है, बीच के पोर्शन में हमें थोड़े थोड़े COTTON को स्टफ करना है और इस तरह से हमें सेंटर के पीस, सेंटर में COTTON पूरा स्टफ कर देना है। अब हमें COTTON अच्छे से स्टफ हो जाने के बाद हमें इसे पलटाकर देखना है कि पूरा एक जैसा COTTON फिल हो गया। इसके बाद हमें सुई और THREAD लेनी है pink कलर की और यहाँ जो हमने होल छोड़ा है इसे हमें स्टिच कर देना है। तो इस तरह से हमें इसकी stitching कंप्लीट कर लेनी है। बिल्कुल छोटे छोटे स्टेप लेकर आप इसकी stitching कंप्लीट कर लें। अब देखिए इसकी stitching कंप्लीट कर ली है हमने। तो इस तरह स्टिच करना है और यहाँ पे एक नॉट लास्ट में जरूर लगाएं, दो नॉट लगाकर हमें एक्स्ट्रा THREAD कट करनी है। कट कर दिया। तो अब देखिए यहाँ पे जो है cushion बनकर रेडी हो चुके हैं। तो सेम ऐसा आप दो बनाएं, चार बनाएं और ये बहुत जल्द बनने वाली cushion है। इसे मैं दिवाली के मौके पे बनाई हूँ। तो फ्रेंड्स ये आप जरूर ट्राई करें। तो मिलते हैं जल्द ही नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।